रक्षाबंधन पर धन वर्षा और समृद्धि के लिए कुछ विशेष उपाय किए जा सकते हैं। एक, रक्षाबंधन की पूजा। रक्षाबंधन के दिन बहन अपने भाई की लंबी उम्र और समृद्धि के लिए विशेष पूजा करें। भाई को अच्छे स्वास्थ्य और धन की प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें। दो, लक्ष्मी पूजा। लक्ष्मी माता की पूजा विशेष रूप से धन और समृद्धि के लिए होती है। रक्षाबंधन के दिन लक्ष्मी माता की पूजा करके उन्हें प्रसाद अर्पित करें और उनके चरणों में नमन करें। तीन, स्वस्तिक और लक्ष्मी चिन्ह। रक्षाबंधन के दिन घर के मुख्य दरवाजे पर स्वस्तिक और लक्ष्मी के चिन्ह बनाएं। यह माना जाता है कि इससे घर में धन और समृद्धि आती है। चार, मिठाई और फल। मिठाई और फल घर में शुभता और समृद्धि लाते हैं। रक्षाबंधन के दिन मिठाई बनाकर उसे घर के पूजा स्थान पर अर्पित करें और परिवार के सभी सदस्यों को बांटें। पाँच, धनतेरस की तैयारी। रक्षाबंधन के दिन से ही धनतेरस की तैयारी शुरू करें। ये दिन धन और समृद्धि के प्रतीक होता है और इसके लिए विशेष पूजा और व्रत की जाती है। छह, दान और परोपकार। रक्षाबंधन के दिन किसी जरूरतमंद को दान दें। ये भी माना जाता है कि दान करने से धन में वृद्धि होती है। इन उपायों को ध्यान से और श्रद्धा पूर्वक करने से धन और समृद्धि में वृद्धि की संभावना होती।